Hello friends, welcome back to my channel lots and pots gardening with me. मैंने कुछ दिन पहले अमेज़ोन से कुछ प्लांट ऑर्डर किए थे जो आज मुझे रिसीव हो गए हैं। मैं आपको उन प्लांट्स का नाम बता देती हूँ। एक प्लांट था PHILODENDRON OXYCARDIUM BRAZIL प्लांट की सैपलिंग थी और दूसरा था PHILODENDRON OXYCARDIUM GOLDEN प्लांट। तो ये दोनों प्लांट्स जो है मुझे इनकी डिलीवरी फाइव डेज़ में मिली है यहाँ पर। ये लोग आपको फास्ट डिलीवरी की भी सुविधा देते हैं, लेकिन मैंने नॉर्मल स्टैंडर्ड डिलीवरी ही रखी थी, जिसके लिए मुझे फिफ्टी रुपीज़ चार्ज किए थे इन लोगों ने। तो फाइव डेज़ में मुझे ये प्लांट मिल गए हैं और अभी इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है। अभी हम देखते हैं कि ये फाइव डेज़ में उन्होंने कैसी पैकेजिंग की है कि ये प्लांट सर्वाइव कर पा रहे हैं या नहीं कर पाए हैं, किस तरह के प्लांट मुझे रिसीव होते हैं, ये तो आपको ये पैकेट खोलने पर ही पता चलेगा। जो पहला प्लांट है ये है PHILODENDRON OXYCARDIUM GOLDEN प्लांट और ये जो दूसरा प्लांट है ये है PHILODENDRON OXYCARDIUM BRAZIL प्लांट। हमारे यहाँ की जो लोकल नर्सरी होती है वहाँ पर इस प्लांट के सैपलिंग्स बहुत जल्दी नहीं मिलते हैं और ये प्लांट अगर हमें मिलते भी हैं वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा महँगे मिलते हैं, बहुत ज़्यादा हाई प्राइस पर ये प्लांट मिलते हैं। तो इन प्लांट्स को देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। सबसे पहली बात तो ये है कि ये प्लांट अभी तक सर्वाइव कर गए हैं, क्योंकि इन्हें फाइव डेज़ हो चुके हैं वहाँ से चले हुए और अभी तक ये प्लांट इनकी लीव्स बिल्कुल हेल्दी दिख रही हैं। तो मैं पहले सबसे पहले इसको भी यहाँ से निकालती हूँ, ये टेप सारे हटा कर देखती हूँ। हमें बहुत ज़्यादा सावधानी से ये टेप रिमूव करने हैं जिससे कि इस प्लांट को बिल्कुल भी नुकसान नहीं हो, इसलिए ये बहुत ही पेशेंस का काम है। आप देख सकते हैं कि इन्होंने अंदर कुछ पुरानी सूखी हुई जो पत्तियाँ होती हैं पेड़ की, वो भरी हुई हैं और वो मॉइस्ट लग रही हैं, इसीलिए इन प्लांट्स को इतने दिन तक जो है पानी की कमी नहीं हुई है। और मैं पहले ये टेप रिमूव कर लेती हूँ, फिर आपको अच्छे से दिखाऊंगी कि इन्होंने किस तरीके से इसकी पैकिंग की है। अभी तक तो मैं बिल्कुल सेटिस्फाई हूँ इन प्लांट से, बस मुझे थोड़ा सा अच्छे से इसकी ये टेप हटानी है जिससे कि ये प्लांट बिल्कुल भी ख़राब ना हो। इसकी लीव्स एकदम फ्रेश लग रही है, कहीं से भी नहीं लग रहा है कि ये प्लांट इतने दिन बिल्कुल पैक्ड रहा है।
और इन्होंने इस प्लांट के जो पॉट है उनको सूखी हुई जो बड़े पेड़ की जो पत्तियाँ होती हैं ना, उनसे इसको क्रश करके उनको मॉइस्ट करके, गीला करके उनको भरा हुआ है, जिससे कि इसमें प्लांट के अंदर मॉइस्चर बरकरार रहा है, ये प्लांट सूखे नहीं हैं। तो इनको मैं हटा देती हूँ और ये इस तरीके का आपको प्लांट रिसीव होता है। इस प्लांट की लीव्स को लेके मैं बहुत क्रेज़ी हूँ। मैंने इसकी बहुत सारे वीडियो और पिक्चर्स देखे थे, तभी मैं सोचती थी कि काश ये प्लांट मेरे पास भी हो, लेकिन मैंने कई जगह लोकल नर्सरी पर ये प्लांट ढूँढने की कोशिश की तो उन्होंने बोला कि ये प्लांट मिल तो जाएगा, लेकिन जब मुझे वो प्लांट मिला तो वो प्लांट इससे तो काफ़ी बड़े प्लांट थे, बड़े पॉट में लगे हुए थे, लेकिन प्राइस भी उनके बहुत हाई थे। और मैं हमेशा जो प्लांट होते हैं उनकी सैपलिंग्स जो छोटी होती हैं उनको ही परचेज़ करती हूँ, बहुत बड़े प्लांट में कभी भी परचेज़ नहीं करती हूँ। और इनकी पत्तियों का जो शेड है ये बहुत ही खूबसूरत है और आप देख सकते हैं कि जो शुरुआत की जो नई पत्तियाँ निकल रही हैं वो एकदम वाइट हो गई हैं, क्योंकि फाइव डेज़ इनको सनलाइट नहीं मिली है। तो ये दो तीन दिन जब सनलाइट में रहेंगी तो इनकी पत्तियाँ वापस अपने सही शेड में आ जाएंगी। तो मुझे तो ये प्लांट बहुत सही लग रहा है, हेल्दी लग रहा है। हाँ, छोटा प्लांट है थोड़ा, लेकिन अगर हम इसकी सही से समर में केयर करेंगे तो ये प्लांट चार पाँच महीने बाद अच्छे हेल्दी हो जाएंगे। अब मैं नेक्स्ट जो दूसरा है PHILODENDRON OXYCARDIUM GOLDEN plant है उसको भी अनबॉक्स कर देती हूँ। अगर पैकेजिंग की बात करें तो मैं बिल्कुल सेटिस्फाई हूँ इनकी पैकेजिंग से, क्योंकि इससे ये प्लांट्स की लीफ बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई हैं, एकदम सुरक्षित हैं। और सनलाइट की कमी के कारण से इनके रंग में थोड़ा सा फ़र्क हुआ है, लेकिन वो दो तीन दिन में ठीक हो जाएगा। लेकिन हाँ, मई जून की गर्मी में अगर हम ये प्लांट्स मंगाते हैं तो हमें फास्ट डिलीवरी चूज़ करनी चाहिए। बाकी अभी इतनी गर्मी नहीं है और ये आप तीन चार प्लांट भी एक साथ मंगाएंगे तो भी आपको फिफ्टी रुपीज़ ही चार्ज करेंगे। तो मैंने दो प्लांट्स मंगाए थे, मुझे अब लग रहा है मुझे दो तीन और मंगा लेने चाहिए थे।
तो आप देख सकते हैं दोनों प्लांट्स बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं और अभी मैं इन प्लांट्स को इन्हीं पॉट में छोड़ दूँगी और अभी इनको प्लांट्स को थोड़ा सा शावर देने का टाइम है क्योंकि इन्होंने बहुत बड़ी जर्नी अपनी कंप्लीट की है। ये प्लांट केरल से हरियाणा आए हैं। आप सोच सकते हैं कि बहुत लंबी जर्नी इन प्लांट्स ने पूरी की है और अब इन्हें एक शावर तो बनता है। अभी मैं वन मंथ कम से कम इन्हीं पॉट में इन प्लांट्स को रखा रहने दूंगी, जिससे कि ये यहाँ के जो एटमॉस्फेयर है उसमें ख़ुद को अच्छे से ढाल लें और उसके बाद जब इनमें न्यू लीव्स आना स्टार्ट हो जाएंगी तब मैं इन प्लांट्स को रीपॉट करूँगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताएं। पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करें।